हेलो बच्चो मेरा नाम है C.A. विकास और इस वीडियो में सीखेंगे कि what are the career opportunities post completing are financial modeling and business valuation उस पे आने से पहले ये समझ लेते हैं कि financial modeling का मतलब क्या है अगर एक simple example दूँ, मान के चलते हैं कि आप एक बलीनो गारी लेना चाते हैं आप confused हैं कि वह petrol गारी हो यः diesel गारी हो तो अब मिट से क्या पूछोगे कि Sir आपकी गारी कितनी चलती है अगर आपकी गारी जादा चलती है अगर आपकी गारी कम चलती है तो आप petrol गारी ले लिजे इसका मतलब क्या है, decision आपको आज लेना है, लेकिन किसके basis पे, कि future में आपकी गाड़ी कितनी चलेगी सेम वाइस companies भी क्या करती हैं, companies पैसा आज लगाती हैं, लेकिन उसके लिए उन्हें forecast करने परते हैं कि हमारी sales क्या होगी, हमारी cost कितनी लगेगी, और हमारी profitability कितनी होगी तो हम ये analyze करते हैं, क्या company के लिए viable है, इस project को करना या नहीं करना हम financial viability चेक करते हैं, तो इसके लिए मैं दो ratios या दो competition से खाऊंगा एक को हम कहते हैं net present value और एक को बोलते हैं internal rate of return इन दो terms की मदस हम क्या सीखेंगे, financial viability निकालना, तो इसको कहते हैं financial modeling same way, एक example all ले लेते हैं, मान के चलते हैं, कि आज एक company है, जिसका नाम है सद्भव ये company करती क्या है, ये company roads बनाती है, सरकार के लिए और फिर क्या charge करती है, tolls charge करती है, that means वो अपनी cost कैसे recover करेगी, toll के थुरू अब आपको ये analyze करना है, कि क्या ये काम सद्भव को करना चाहिए, सरकार के लिए या नहीं करना चाहिए तो आप क्या करोगे, कितने खर्चे होने वाले हैं, कितनी toll revenues होगी और आपको viability check करनी है, उसकी NPD निकाल के और इसका IRR निकाल के अब practically एक example all लोंगा, आज अगर मैं आपसे पूछूँ, दो सरक हैं, एक सरक आपकी दिल्ली में है, National Highway की और एक सरक आपकी मिज़रम में है, क्या दोनों का toll सेम होगा? तब कहोगे सर यह कैसी बाते कर रहे हो, toll कैसे सेम हो सकता है? Now the answer is, road मिज़रम में हो, या road दिल्ली में हो, दोनों का toll हमेशा सेम होता है, बच्चा कहेगा सर आप गलत बोल रहे हो, now let me explain it, toll per kilometer basis पे हमेशा सेम होता है, it is the length of the road, जिसकी वज़र से toll change हो जाते हैं, फिर आप कहोगे सर, यह तो आप गलत बोल रहे हो, मैंने क्यों, अब आप कहोगे दिल्ली में, यह मुंबई में traffic काफी जादा है, तो उसकी तो वाइबिल्टी काफी अच्छी होगी, अगर उसकी वाइबिल्टी का सरकार को पैसा लेना है, यह कितना सरकार को पैसा देना है, यह पी एक एक जामपल है, financial modeling का, और मैंने आपको अभी एक fact बताया, कि national highway का हमेशा टोल पर किलोमीटर बेसेस पर क्या होता है, बिल्कुल सेम होता है, it is the length of the road, because of which toll charges वी तो एक हमने सीखा, financial modeling का मतलब, सेम का मतलब क्या है, business valuation का मतलब होता है, किसी भी share की सही कीमत निकालना, आज mutual fund companies है, hedge fund companies है, यह आपके भियाद पे क्या करती है, shares को खरीदती है, और एक समय के बाद उस share को बेच देती है, तो कब मुझे share को खरीदना है, या कब मुझे share को बेचना है, इसको कहते है, valuation, तो इ नमबर वान, जब की नौकरी लगेगी, that is going to be in valuation firms, अगर मैं बिग फुर की बात करूं, जैसे की EY, PwC, मैं खुद CA हूँ, और मेरी जो employment थी, that was with Einstein Young, Einstein Young के किस department में में नौकरी कर रहा था, that was in valuation, same wise, बिग फुर का एक और department होता है, जिसको कहते है, lead advisory, deal advisory में आपको क्या कर अब deal advisory का काम क्या होगा, अब deal कराना उस company को बेचना, जो बेचना चाहता है, और जो company खरीदना चाहता है, उसको करनी खरीद के देना, so पहली दूसरी जग आप जहां पर नौकरी कर सकते है, that is going to be deal advisory, third, जितने भी टॉप के investment banks है, JP Morgan, Morgan Stanley, वहां पर आपकी नौकरी लग सक कर सकते हैं, fifth, आप टागिर कर सकते हैं, corporate और start-ups, जो fund raising करना चाहते हैं, आज अगर मैं बात करूँ, Zepto की, so Zepto क्या कर रहा है, Zepto grow करने के लिए market से पैसा उठाता है, तो उनको किसकी requirement है, valuation की requirement है, तो आपको क्या कर सकते हैं, apply कर सकते हैं, and last but not the least, आप apply कर सकते हैं, banking companies में, तो इस में मैं आपको credit analysis भी सिखाऊंगा, credit analysis का मतलब क्या है, आपको analyze करना है कि company की credit worthiness, क्या ये company जो इसको आप loan दे रहे हो, क्या आपका पैसा वापस कर पाएगी, तो आपको underwriting करना भी सिखाएंगे, और आपको credit manager की तरह भी आप apply कर सकते हो, जहां पे आपका काम होगा कि company को loan देना, कितना loan देना चाहिए, और क्या ये company loan को वापस कर पाएगी, या नहीं कर पाएगी, तो ये सब career opportunities है, job target कर सकते हैं